हर किसी का सपना होता है टॉपर बनना, हर किसी का सपना होता है कुछ बेहतर करना, लेकिन कुछ गलतियों के कारण ही हम टॉपर नहीं बन पाते। अगर कुछ बेहतर करना हो तो इस चैनल से ज़रूर जुड़े, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें।
नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल स्टडी 92 पर। मेरा नाम अमरीश कुमार। आज हम जानेंगे बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा 2020 विषय जीव विज्ञान महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों, अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हों तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, एक फटाफट नोटबुक निकालें और मेरे कराए गए प्रश्न को भली भांति याद करें ताकि आप बिहार बोर्ड में अच्छा अंक ला सके। तो चलिए दोस्तों, मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूं। तो चलिए दोस्तों, पहला प्रश्न आप लोगों के सामने, प्रतिवर्ती चाप का नामांकित चित्र बनाए। दोस्तों, यह बोर्ड में बार बार पूछा करता है कि प्रतिवर्ती चाप का नामांकित चित्र बनाए। फिर दो नंबर प्रश्न है दोस्तों आप लोगों के सामने कि निम्न हार्मोन में से प्रत्येक का एक कार्य लिखे। दोस्तों, हार्मोन का एक एक कार्य को आपको लिखना है और इसे सिद्ध भी करना है कि हार्मोन के अनेक सारे कार्य हैं, लेकिन आपको बोला, बोला जा रहा है कि एक ही का आप कार्य लिखें। उसके बाद दोस्तों तीन नंबर प्रश्न जो है आप लोगों के सामने, प्रजनन के महत्व पर प्रकाश डालें। दोस्तों, प्रजनन के महत्व को पर क्या करना है, आपको प्रकाश डालना है। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन चार नंबर प्रश्न जो है, स्वपरागण एवं परपरागण में अंतर स्पष्ट करें। दोस्तों, यह बार बार बोर्ड में रिपीट हो चुका है। दोस्तों, यह 2017 में प्रश्न पूछा है कि स्वपरागण एवं परपरागण में अंतर स्पष्ट करें। दोस्तों पांच नंबर प्रश्न आप लोगों के सामने, मुकुलन क्या है। दोस्तों, मुकुलन का परिभाषा आपको लिखना है कि मुकुलन क्या है, मुकुलन का परिभाषा आप दे सकते हैं। दोस्तों उसके बाद है छह नंबर प्रश्न आप लोगों के सामने, डीएनए प्रतिकृति का जनन में क्या महत्व है। दोस्तों डीएनए जो है, डीएनए के प्रतिकृति में जनन का क्या महत्व है। उसके बाद दोस्तों सातवां प्रश्न जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, तो यह प्रश्न को आप जरूर याद करिएगा, मेंडल का पृथक्करण नियम को समझाए। दोस्तों मेंडल मेंडल का पृथक्करण नियम बार बार बोर्ड में पूछा करता है, इसे आप जरूर याद करिएगा। दोस्तों आठ नंबर प्रश्न आप लोगों के सामने, अनुवांशिकता क्या है, अनुवांशिकता लक्षण किसे कहते हैं। फिर अगला है दोस्तों नौ नंबर प्रश्न, गुणसूत्र क्या है, इसके कार्य लिखे। दोस्तों गुणसूत्र का कार्य आपको लिखना है। उसके बाद दोस्तों यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे जरूर याद करिएगा। समजात अंग किसे कहते हैं, उदाहरण देकर समझाए। दोस्तों समजात अंग के उदाहरण आपको लिखना है। उसके बाद दोस्तों ग्यारह नंबर प्रश्न आप लोगों के सामने है कि समरूप अंगों के नाम लिखे। दोस्तों समरूप अंग के नाम लिखना है। दोस्तों बारह नंबर प्रश्न है, रक्त के प्रमुख कार्यों को लिखे। दोस्तों रक्त का प्रमुख कार्य आपको लिखना। चलिए दोस्तों तेरह नंबर प्रश्न आप लोगों के सामने, समवितरित अंग किसे कहते हैं, उदाहरण देकर समझाए। दोस्तों फिर चौदह नंबर प्रश्न आप लोगों के सामने है। दोस्तों ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे जरूर याद करिएगा। दोस्तों रक्त क्या है, मनुष्य में आरबीसी की संख्या कितनी है। दोस्तों रक्त क्या है, उसके बाद मनुष्य में आरबीसी की संख्या कितनी है। दोस्तों यह प्रश्न बार बार बोर्ड में रिपीट होता है। दोस्तों फिर पंद्रह नंबर प्रश्न आप लोगों के सामने है, पोषी स्तर क्या है। दोस्तों पोषी स्तर क्या है, एक आहार श्रृंखला द्वारा दर्शाए। दोस्तों फिर मैं प्रश्न को रिपीट कर देता हूं, पोषी स्तर क्या है, एक आहार श्रृंखला द्वारा दर्शाए। उसके बाद दोस्तों सोलह नंबर प्रश्न है आप लोगों के सामने, जनन कितने प्रकार के होते हैं। दोस्तों यह प्रश्न जो है बार बार बोर्ड में पूछा करता है दो नंबर का कि जनन कितने प्रकार के होते हैं। दोस्तों इसके बाद सत्रह नंबर जो प्रश्न है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं वीवीआई इस पे देता हूं। दोस्तों थ्री स्टार दे दिया, थ्री स्टार का मतलब समझ लिए दोस्तों कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बार बार बोर्ड में रिपीट होते हैं। वृक्क का नामांकित चित्र बनाकर वर्णन करें। दोस्तों वृक्क का नामांकित चित्र बनाना है और इसे वर्णन करना है। उसके बाद दोस्तों अठारह नंबर प्रश्न आप लोगों के सामने है कि इन्हीं तीन पादप हार्मोन के नाम और उनकी कार्य लिखिए। तो दोस्तों तीन पादप हार्मोन का नाम लिखना है आपके आप लोग और उसके कार्य को भी इसमें दर्शाना है। दोस्तों उसके बाद उन्नीस नंबर प्रश्न जो है आप लोगों के सामने है, एच आई वी और एड्स का पूरा नाम लिखे। दोस्तों यह जो प्रश्न है एक नंबर का बोर्ड में पूछा करता है कि एच आई वी का नाम और एड्स का नाम आपको लिखना है, फुल फॉर्म इसका। उसके बाद दोस्तों यह जो प्रश्न है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये बार बार बोर्ड में रिपीट होता है कि मानव हृदय का नामांकित चित्र बनाए और वर्णन करें। दोस्तों यह जो प्रश्न है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है इस साल के एग्जाम में। फिर दोस्तों इक्कीस नंबर प्रश्न है, मानव मस्तिष्क का सरल स्पष्ट आरेख नामांकित चित्र बनाए। दोस्तों ये भी जो है प्रश्न इंपॉर्टेंट है। दोस्तों बायोलॉजी में ज़्यादातर चित्र ही बनाने को आता है, तो चित्र आप भली भांति बनाना सीख लें। चलिए दोस्तों बाईस नंबर प्रश्न आप लोगों के सामने, पुष्प की अनुद्रेक कांट का नामांकित चित्र बनाए। दोस्तों यह प्रश्न जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बार बार बोर्ड में पूछा करता है, पुष्प के अनुद्रेक कांट का नामांकित चित्र बनाए। दोस्तों तेईस नंबर प्रश्न, जीवाश्म क्या है, जैव विकास प्रकरण के विषय में ये क्या बताता है। दोस्तों जीवाश्म का परिभाषा बार बार बोर्ड में पूछा करता है, इसे जरूर याद करिएगा। दोस्तों चौबीस नंबर प्रश्न जो है, पर्यावरण मित्र बनने के लिए आप अपनी आदतों में कौन सा कौन से परिवर्तन ला सकते हैं। दोस्तों यह जो प्रश्न है बार बार बोर्ड में पूछा करता है कि पर्यावरण, पर्यावरण मित्र बनने के लिए आप अपने आदतों में कौन सा परिवर्तन ला सकते हैं। दोस्तों यह प्रश्न जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद दोस्तों पच्चीस पच्चीस नंबर प्रश्न आप लोगों के सामने, मनुष्य में पाचन तंत्र का नामांकित चित्र बनाए। दोस्तों मनुष्य का पाचन तंत्र का नामांकित चित्र आपको बनाना है। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि हम अपने माता पिता के समान क्यों होते हैं। दोस्तों यह प्रश्न जो है बार बार रिपीट होता है कि हम अपने माता पिता के समान होते हैं क्यों। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों सत्ताईस नंबर जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पुष्पी पौधे में निषेचन क्रिया का सचित्र वर्णन करें। दोस्तों पुष्पी पौधे में निषेचन क्रिया का सचित्र वर्णन करना है। दोस्तों अगला प्रश्न जो है आप लोगों के सामने है, मुकुलन क्या है। दोस्तों यह परिभाषा इसको लिखना है कि मुकुलन का परिभाषा लिखिए, यानी मुकुलन क्या है। उसके बाद दोस्तों अगला प्रश्न है उनतीस नंबर, उत्पादक से आप क्या समझते हैं। उसके बाद दोस्तों तीस नंबर प्रश्न आप लोगों के सामने है, पित्त क्या है, मनुष्य में पाचन में इसका क्या महत्व है। दोस्तों यह जो प्रश्न है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है इस साल के एग्जाम में। चलिए दोस्तों इकतीस नंबर प्रश्न आप लोगों के सामने, साबुन और अपमार्जक में अंतर स्पष्ट करें। दोस्तों यह जो प्रश्न है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों यह प्रश्न आप जरूर याद करिएगा। दोस्तों अगला बत्तीस नंबर प्रश्न, रक्त और लसिका में अंतर स्पष्ट करें। दोस्तों एक अंतर स्पष्ट आपको एग्जाम में हमेशा पूछता है। तो दोस्तों एक साबुन और अपमार्जक हो गया और रक्त और लासिका हो गया। दोस्तों उसके बाद अगला है तैंतीस नंबर प्रश्न आप लोगों के सामने, नर तथा मादा जनन हार्मोन का नाम एवं कार्य लिखे। दोस्तों यह प्रश्न जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बार बोर्ड बार बार बोर्ड में रिपीट हो चुका है। दोस्तों अगला चौंतीस नंबर प्रश्न है, अवायवीय श्वसन और वायवीय श्वसन में अंतर स्पष्ट करें। उसके बाद दोस्तों अगला प्रश्न हुआ, अमीबा में पोषण की प्रक्रिया को चित्र के साथ दर्शाए। दोस्तों अमीबा का चित्र बनाना है, एक क्वेश्चन जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। दोस्तों अगला है छत्तीस नंबर प्रश्न, लैंगिक तथा अलैंगिक जनन में पांच अंतर लिखे। दोस्तों ये भी प्रश्न जो है बहुत ज़्यादा, दोस्तों मैंने तीन चार अंतर बताए हैं, उसमें से एक निश्चित तौर पर इस बार बोर्ड में आने वाला है। तो दोस्तों अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया एक लाइक बटन को जरूर दबाइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करिएगा। दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।